नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका कॉन्सेप्ट जनरल में। कैसे हैं आप लोग? I hope सभी लोग अच्छे होंगे, सभी लोग बेहतर होंगे। देखिए मेरा भाई, एक और नई वैकेंसी Junior engineer की आपको निकल करके आ रही है। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि ऐसा ही न्यू नोटिफिकेशन आपका जॉब का आप तक हमेशा पहुंचता रहे और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब मैं वीडियो डालूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँचता रहे। और यदि आप टेलीग्राम ग्रुप से भी नहीं ज्वाइन हुए तो वहाँ से भी ज्वाइन हो जाएगा ताकि नोटिफिकेशन, जॉब का नोटिफिकेशन जो होता है उसका पीडीएफ आपको वहाँ तक मिलता रहता है। तो चलिए मेरे भाई, हम यहाँ पे देखते हैं आखिर ये वैकेंसी जो है आपका Junior engineer की जो वैकेंसी है आखिर कितना पोस्ट है, इसमें सारा चीज़ हम लोग देखेंगे कहाँ से वैकेंसी आ रही है। तो देखिए यहाँ पे जो वैकेंसी आ रही है मेरे भाई, ये आपका असम पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से ये वैकेंसी आपको आ रही है, ठीक है। ये असम पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से आपका वैकेंसी है। Name of the post junior engineer civil का आपका वैकेंसी है और नेम ऑफ द पोस्ट आपका तिहत्तर पोस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और भी यहाँ पे बात करेंगे आखिर किसमें Junior engineer में किस कैटेगरी में आपको कितना कितना क्या पोस्ट है आपका यहाँ पे। तो ये
तो आपको यहाँ पे तिहत्तर में से आपका टोटल बाईस यहाँ पे आर एफ डब्ल्यू यानी कि रिजर्व फॉर वोमेन के लिए यहाँ पे है और बाकी कैटेगरी के लिए।
और एक बात आपको सबसे पहले ही बता देता हूँ, वीडियो के पहले ही बता देता हूँ ताकि आपको लास्ट में ये ना लगे कि आखिर ये वैकेंसी किसके लिए। तो आपका यदि डोमिसाइल, आपका यदि डोमिसाइल आपका आसाम का है, ठीक है, आपका यदि डोमिसाइल आसाम का है तभी आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। और देखिए यहाँ पे स्केल, यहाँ पे पे स्केल क्या चीज़ है, चौदह हज़ार से आपका उनचास हज़ार आपको यहाँ पे है। ग्रेड पे सत्तासी सौ यहाँ पे पे बैंड यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। एज रिलैक्सेशन की भी बात करें तो यहाँ पे पाँच ईयर का एस सी एस टी का छूट दिया जा, दिया जाता है और यहाँ पे अठारह साल और अड़तीस साल आपको अपर एज लिमिट अड़तीस साल आपको दिया गया है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे कैंडिडेट्स मस्ट है diploma in civil civil engineering, यानी कि आपको civil इंजीनियरिंग Diploma बहुत ही जरूरी, civil engineering and planning from a technical institute recognise by the government यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ठीक है। अब मेरे भाई अब थोड़ा सा और बात कर लेते हैं, इसमें रेगुलर कोर्स होना चाहिए Diploma का, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है आपका, ये सारा चीज़ आप लोगों ने यहाँ पे देखा होगा कि सिटीजन आपको रहना चाहिए यहाँ का, ठीक है, आपको सिटीजन ही रहना है, यहाँ आसाम का परमानेंट सिटीजन रहना है, ये सारा चीज़ आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। बात करें इसका एप्लीकेशन का कब से स्टार्ट है, तो इक्कीस तारीख से आपका स्टार्ट होने वाला है, बीस चार तक आपका यहाँ पे चलेगा। तो बात कर लेते हैं इसमें कि आपका ये वैकेंसी जो है असम पब्लिक सर्विस कमीशन के एप्लीकेशन फ़ी की बात कर लेते हैं आपका, तो एप्लीकेशन फ़ी जो आपका लगने वाला है, और जनरल का यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी की बात कर लेते हैं तो ये जनरल का यहाँ पे अढ़ाई सौ रुपये फी लगने वाला है और एस सी एस टी को डेढ़ सौ रुपया, ये सारा चार्ज जोड़ करके आपको टोटल अमाउंट दो सौ संतानवे, एस सी एस टी को एक सौ संतानवे यहाँ पे फी आपको लगने वाला है, ठीक है। सारा चीज़ यहाँ पे दिया गया है, सारा चीज़ सभी से रिलेटेड यहाँ पे दिया गया है, एपीएससी से रिलेटेड। और यहाँ पे how to apply, कैसे अप्लाई करना है, तो आपको एपीएससी वेबसाइट जो होगा रजिस्टर आपको कर लेना है, ठीक है। रजिस्टर आपको जाकर के वहाँ पे करना है और उसी के थ्रू आपको यहाँ पे फॉर्म फिल कर लेना है, अप्लाई कर देना है सेक्शन से, ठीक है। तो ये आपका क्लोजिंग डेट कब तक था, क्लोजिंग डेट आपने देख लिया कि बीस तारीख से आपका स्टार्ट है और क्लोजिंग कब से है आपने यहाँ पे देख लिया। अब इसमें सारा चीज़ आपको देख दिया गया होगा, सारा चीज़ हम लोग देखेंगे। ये जो आपका नेम ऑफ द जोन है, इस जोन के तहत आपकी वैकेंसी है सिलचर, जोर यहाँ पे जोरहट, नागांव, तेजपुर, यहाँ पे सारा चीज़ यहाँ पे दिया गया है कि इस जोन के तहत आपको वैकेंसी यहाँ पे निकाला गया है। तो यदि आप जो भी लोग एलिजिबल होंगे तो इस फॉर्म को जरूर आप लोग फिल कीजिएगा। जो भी आसाम के डोमिसाइल रखते होंगे, आसाम से डोमिसाइल रखते होंगे, वो लोग इस फॉर्म को जरूर फिल कीजिएगा। और भी ऐसे नई वैकेंसी के अपडेट के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जैसे ही न्यू अपडेट आप तक आएगा मैं आप तक हमेशा पहुँचाते रहूँगा। और भी ऐसे वैकेंसी अपडेट के लिए चैनल टेलीग्राम ग्रुप से भी आप जरूर ज्वाइन हो जाइएगा ताकि वहाँ पे नोटिफिकेशन का पीडीएफ भी आपको मिलता रहे। फिलहाल इतना ही मेरे भाई, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू मेरे भाई, जय हिंद मेरे दोस्त।